नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरी और एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं, यदि आप भी कोई भी कंपनी में जॉब कर रहे हैं और आपका भी पीएफ का पैसा जमा हो रहा है तो आपका हर मंथ यानी कि हर महीने आपका कितना पीएफ का पैसा जमा हो रहा है ये किस प्रकार से आप चेक करेंगे ऑनलाइन घर बैठे, वो भी अपने स्मार्टफोन के जरिए से। आज की वीडियो में आपको एक कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ। यहाँ पे दोस्तों आपका पीएफ का पैसा कितना जमा हो रहा है, हर मंथ में जमा हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है, ये जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हालांकि आपको एक मैसेज के ज़रिए से आपको यहाँ पे बताया जाता है कि आपका इतना पैसा जमा हुआ है, लेकिन यहाँ पे हर मंथ में कितना टोटल अमाउंट आपका जमा हो रहा है ये पूरा डिटेल्स में, पूरा डीपली में आपको बताएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको एक कंप्लीट जानकारी देते हैं। तो पीएफ बैलेंस चेक करने के लिए आपको अपना गूगल क्रोम में जाना है और वहाँ पर सर्च करना है यूएन पासबुक। यूएन पासबुक आप जैसे सर्च कीजिएगा तो यहाँ पे आपको एक लिंक देखने के लिए मिलेगा ईपीएफओ मेंबर पोर्टल का। तो सिंपली इस लिंक का ऊपर में क्लिक करना है। इस लिंक का ऊपर में आप जैसे क्लिक कीजिएगा तो ईपीएफओ की जो मेंबर पोर्टल है आपको कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पे आपसे यूएन नंबर यानी कि यहाँ पे यूनिवर्सल अकाउंट नंबर पूछा जाएगा, यानी कि आपका जो पीएफ नंबर बारह अंक का होता है उसको यूएन नंबर बोला जाता है। और उसके बाद यहाँ पे उसका पासवर्ड, यदि आपको यहाँ पे अभी तक पता नहीं है कि आप अपना यूएन नंबर और उसका पासवर्ड किस प्रकार से किस प्रकार से आप बनाएंगे, तो उसका ऊपर में मैं ऑलरेडी वीडियो बनाया हूँ, उसका लिंक मैं अपना वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। उस वीडियो के माध्यम से आप अपना पीएफ अकाउंट बना सकते हैं और उसका पासवर्ड भी पूरा ए टू जेड प्रोसेस उसमें बताया ऑलरेडी। तो चलिए फाइनली यहाँ पे अपना यूएन नंबर और पासवर्ड को फिल करके सिंपली इस कैप्चा कोड को यहाँ पे फिल करके लॉगिन कर लेते हैं। देन फाइनली अपना यहाँ पे यूएन नंबर और पासवर्ड को फिल कर लिया। अब यहाँ पे लॉगिन के ऊपर में क्लिक करना है। लॉगिन के ऊपर में आप जैसे क्लिक कीजिएगा तो आपका अकाउंट कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको मेंबर आईडी सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको मेंबर आईडी सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट मेंबर आईडी के ऊपर में आप जैसे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपका जितने भी कंपनी में काम करते होंगे सभी का यहाँ पे आपको मेंबर आईडी देखने के लिए मिल रहा होगा। तो सिंपली आपका जो भी अभी यहाँ पे पीएफ का पैसा जमा हो रहा है जो भी कंपनी में, उस मेंबर आईडी को सेलेक्ट करना, उस कंपनी मेंबर आईडी को। तो यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको व्यू पासबुक न्यू ईयर का एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। तो पासबुक बैलेंस चेक करने के लिए या फिर आपका कितना पासबुक में पैसा जमा हो रहा है उसको चेक करने के लिए सिंपली इसका ऊपर में क्लिक करना है। देन उसके बाद यहाँ पे आपको फाइनेंशियल ईयर 2023 से 2024 का बीच में जितना भी पैसा आपका जमा करता होगा आपका कंपनी वाला, उसका पूरा डिटेल्स यहाँ पे आपको दिखाया जाएगा। लाइक यहाँ पे देख सकता है, यहाँ पे देख सकता है हमारा मार्च तक यहाँ पे जमा किया गया है, जो कि यहाँ पे पंद्रह तारीख चारवां महीना दो हज़ार तेईस में। देन उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कितना हमारा टोटल यहाँ पे सैलरी हमारा आया था तेरह हज़ार चार सौ बिरानवे रुपीज़, जिसमें हमारा यहाँ पे मंथली कंट्रीब्यूशन सोलह सौ उन्नीस रुपीज़ यहाँ पे जमा हुआ है। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि आपका एक महीना के अंदर में कितना पैसा जमा होता है पीएफ का। तो ओनली यहाँ पे सोलह यहाँ पे सोलह सौ उन्नीस रुपीज़। देन उसके बाद यहाँ पे एम्प्लॉयर शेयर और यहाँ पे जो पेंशन का पैसा है यहाँ पे सोलह सौ इधर से सोलह सौ इधर से जो कंपनी की तरफ से भी जमा होता है बोलता है डबल होता है, जो कि कुछ इस प्रकार से यहाँ पे चार सौ पंचानवे रुपीज़। देन उसके बाद यहाँ पे एक हज़ार एक सौ चौबीस रुपीज़। ये दोनों को आप यदि कैलकुलेट कीजिएगा तो सोलह सौ उन्नीस रुपीज़ ये भी हो जाएगा। लेकिन बात करें कि हमारा हर महीना कितना जमा होता है तो सोलह सौ उन्नीस रुपीज़ ही जमा होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हर महीना में हमारा उतना ही जमा हो रहा है, सोलह सौ उन्नीस, सोलह सौ उन्नीस, सोलह सौ उन्नीस। तो यहाँ पे पर मंथ में आपका कितना जमा हो रहा है कुछ इस प्रकार से यहाँ पे चेक कर सकते हैं। देन उसके बाद आपका टोटल बैलेंस कितना है ये भी नीचे में आप देख सकते हैं, जो कि क्लोजिंग बैलेंस में हमारा यहाँ पे जो टोटल बैलेंस होता है यहाँ पे दिखाया जा रहा है। यहाँ पे ध्यान में रखिएगा, यदि बीच में आप गांव चला जाते हैं तो फिर आपका पेमेंट कम आता है, सैलरी कम आता है। यानी कि मान लीजिए आपका पंद्रह हज़ार पेमेंट है, फिर गांव चला जाने के बाद आपका चार हज़ार पाँच हज़ार पेमेंट आएगा, तो उसी हिसाब से यहाँ पे आपका बारह परसेंट कट होके यहाँ पे जमा होगा। तो यहाँ पे कभी-कभी आपका कम हो जाएगा जब आप अपना गाँव जाइएगा, तो सोलह सौ यहाँ पे कट हो रहा है अभी, तो सोलह सौ से कम होगा यदि आपका सैलरी जिस तरह कम आएगा। तो मान लीजिए पाँच हज़ार आया तो फिर यहाँ पे आपका कितना हो जाएगा, एक सात सौ आठ सौ फिर यहाँ पे जमा होगा ओनली। तो ऐसा आप गाँव जाने के बाद ही कम होगा, अदरवाइज आपका फुल पेमेंट आ रहा है तो फुल यहाँ पे आपका जितना सोलह सौ उन्नीस रुपये जमा हो रहा है इतना ही हर मंथ जमा होगा। यदि आपका यहाँ पे जमा नहीं हो रहा है तो आप अपने जो भी एचआर आपका कंपनी एचआर उससे कांटेक्ट कीजिए, फिर उसके बाद उसको बोलिए अपना जो भी पासबुक है उसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसको बताइए कि सर हमारा पीएफ का पैसा जमा नहीं हो रहा है, और आपका फिर उसके बाद फिर वो जमा करने लगेंगे। नहीं तो दोस्तों यहाँ पे बहुत बार ऐसा धोखाधड़ी वाला भी काम होता है, आपका कंपनी वाला आपका जो भी एचआर रहेगा वो बोलेगा कि आपका पीएफ का पैसा जमा हो रहा है, बट आपका जो पीएफ अकाउंट में एक भी पैसा जमा नहीं होगा। ऐसा बहुत सारे पीएफ मेंबर का साथ में हो गया है, इसके लिए मैं आपको पहले गाइड कर देता हूँ। तो ध्यानपूर्वक से आप अच्छी तरह से इसी प्रकार से चेक कर लीजिए कि आपका पीएफ का पैसा जमा हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो चलिए आज की वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं एक न्यू अपडेट के साथ में, एक न्यू जानकारी के साथ में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।